हेलो गाइज, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि अगर आप Snapmint buy now pay later application के अंदर से कोई प्रोडक्ट परचेज़ कर लेते हैं, लाइक फ़ोन या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट, उसके बाद अगर आप उसका रीपेमेंट नहीं करते हो तो क्या आपको प्रॉब्लम हो सकती है। आज की इस वीडियो में सारी बातें करने वाले हैं। मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप रीपेमेंट नहीं करते हो तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है। आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड इस वीडियो को भी लाइक कर देना। तो मैं आपको बता दूं, अगर आप Snapmint buy now pay later application के अंदर से रीपेमेंट नहीं करते हो तो क्या हो सकता है। मैं सबसे पहले अपना ईएमआई ऑप्शन में जाकर दिखा देता हूं कि मेरा यहाँ पर ईएमआई ओवरड्यू कितना है। तीन हज़ार आठ सौ चौबीस रुपये मेरा ईएमआई ओवरड्यू है। और यहाँ पर है ना, मैंने दो ईएमआई पे नहीं की है, एक था तीन दिसंबर को और एक था तीन जनवरी को। आज से चार पाँच महीने पहले मैंने ईएमआई पेमेंट नहीं किया। और इस पाँच महीने के बीच में मेरे साथ क्या हुआ मैं आपको सारी चीज़ें बता देता हूँ कि सबसे पहली बात यह है कि snapmint एप्लीकेशन के थ्रू कोई भी एजेंट होता है ना, जो रिकवरी एजेंट्स होते हैं, वो सब कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है, क्योंकि snapmint एप्लीकेशन वाले कोई भी रिकवरी एजेंट को नहीं भेजते हैं कि पैसे आप इन्होंने रिपेमेंट नहीं किया, इनके घर पर जाओ, मारपीट करो या गाली गलौज करो एंड उसके बाद पैसे लेकर आओ। इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम snapmint एप्लीकेशन के साथ नहीं होती है। दूसरी बात मैं आपको बता देता हूँ कि जो दूसरी लोन एप्लीकेशंस में प्रॉब्लम होती है, लाइक कि आपका जो कॉन्टैक्ट लिस्ट है वो ले लेते हैं, वो अपने पास सेव कर लेते हैं एंड उसके बाद अगर आप रीपेमेंट नहीं करते हो इनका पैसे तो आपकी कॉल लिस्ट पर कॉल किया जाता है एंड उसके बाद वहाँ पर बोला जाता है कि सर आप रीपेमेंट करो और गाली गलौज किया जाता है। तो ये प्रॉब्लम भी snapmint एप्लीकेशन के साथ नहीं होती है। दूसरी प्रॉब्लम यह है कि बस आपको एक ही प्रॉब्लम आ सकती है snapmint एप्लीकेशन के साथ। यहाँ पर ये लोग है ना, अपने सिस्टम के अंदर आपका जो नंबर है, जिस नंबर से आपने snapmint एप्लीकेशन को बनाया है, उस एप्लीकेशन से जो मोबाइल नंबर कनेक्ट है उस नंबर को अपने है ना सॉफ्टवेयर में डालकर आपको कॉल्स करते रहते हैं। हर पाँच मिनट के अंदर आपको एक कॉल आ जाएगा एंड कंटिन्यू इस तरह के कॉल्स आते रहते हैं। तो इसलिए आप इस बात का ध्यान रखना कि अगर आप snapmint एप्लीकेशन से अमाउंट ले लेते हो, लाइक कोई प्रोडक्ट ऑर्डर करके उसका रीपेमेंट नहीं करते हो, तो आपको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम यही होने वाली है कि आपको बार बार कॉल्स आएगा। इसके अलावा कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। एंड दूसरी बात, आपको बार बार text message and WhatsApp messages पर आपको लिंक्स आती रहेगी कि आप इसका रीपेमेंट करो और इस तरह का मैसेज आता रहेगा एंड बार बार आपको कॉल करते रहेंगे हर पाँच मिनट के अंदर। एंड तीसरी बात, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि अगर आप snapmint एप्लीकेशन के अंदर रीपेमेंट नहीं करते हो तो आपका सिविल स्कोर ख़राब हो जाएगा। एंड सिविल स्कोर ख़राब होने की वजह से आपको है ना यहाँ पर कोई भी जो कंपनी है वो आपको लोन नहीं देगी। इस बात का ध्यान रखना। अगर आपका अमाउंट कम है और यहाँ पर देखो जैसे मेरा तीन हज़ार आठ सौ चौबीस रुपये है, बट मैं आपको बता दूँ मेरा है ना काफ़ी सारी मैंने कंपनियों से लोन लिया था, मैंने पे नहीं किया तो किया था, तो इस वजह से मेरा जो सिविल स्कोर है वो ऑलरेडी बहुत ख़राब है।
इस वजह से मैं यहाँ पर पे नहीं करना चाहता, इसलिए मैं यहाँ पर पे नहीं कर रहा हूँ। अगर आपका जो सिविल स्कोर है वो अच्छा है एंड अगर आपका अमाउंट कम है, जैसे मान लो आपने दो तीन हज़ार या पाँच हज़ार रुपये तक ही लिया है एंड आपको ज़्यादा दिन नहीं हुआ है, लाइक पंद्रह बीस दिन या एक महीना तक ही हुआ है, तो आपको ई एम आई पे कर देना चाहिए, क्योंकि फिर उसके बाद है ना आपका जो सिविल स्कोर है वो इफ़ेक्ट होने लग जाता है। और यहाँ पर इन लोगों ने लिख भी रखा है कि फोर्टी फाइव डेज़ तक ये लोग है ना सिविल स्कोर पर कोई भी इम्पैक्ट नहीं करते, उसके बाद ये सिविल स्कोर ख़राब करना स्टार्ट कर देते हैं। तो इस बात का ध्यान रखना, अगर आप लोग है ना इस एप्लीकेशन से कोई भी अमाउंट, जैसे मतलब कोई प्रोडक्ट परचेस करते हो एंड आप रीपेमेंट नहीं करते हो, तो आपको पैंतालीस दिन का टाइम मिलता है, उस टाइम के अंदर आपको रीपेमेंट कर देना चाहिए। और मैं आपको बता दूं, अगर आपने काफ़ी ज़्यादा अमाउंट ले लिया, लाइक बीस पच्चीस हज़ार रुपये ले लिया है, और अगर आप रीपेमेंट नहीं करना चाहते, चाहे जितना अमाउंट आपने ले लिया है, तो अगर आप रीपेमेंट नहीं करना चाहते हो तो आपका सिविल स्कोर क्या होगा, आपका सिविल स्कोर पूरा ख़राब हो जाएगा। और सिविल स्कोर ख़राब होने के बाद आपको कोई भी कंपनी दो से तीन सालों तक लोन नहीं देगी एंड इसके अलावा बाकी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। एंड आपके घर पर भी कोई एजेंट नहीं आने वाले आने वाला, ना ही आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट पर कॉल किया जाएगा। बस आपकी जो फ़ोन नंबर है जिससे आपने Snapmint buy now pay later application को बनाया था, उस नंबर पर हर पाँच दस मिनट में एक कॉल आता रहेगा एंड एक मैसेज आता रहेगा कि आप snapmint पर पेमेंट करो, उसका लिंक होगा नीचे पेमेंट लिंक। तो बस यही प्रॉब्लम होगी एंड इसके अलावा कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। मैंने आपको सारी बातें बता दी है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड वीडियो को लाइक कर देना। मैं इसी तरह की और एप्लीकेशंस के बारे में बताता रहता हूँ कि अगर आपने किसी एप्लीकेशन के अंदर अमाउंट ले लिया है और अगर आप रीपेमेंट नहीं कर पा रहे हो तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है, वो सारी बातें आपको मैं डायरेक्टली बता देता हूँ। और मैं उसी पर्सन की बताता हूँ अकाउंट लेकर जिसने पेमेंट नहीं किया होता, मैं उसी का अकाउंट लेता हूँ एंड उसी के थ्रू ही आपको बताता हूँ, उससे सारी डिटेल्स लेकर। तो मैंने उसी का ही अकाउंट लेकर आपको सारी डिटेल्स बताई है। यहाँ पर देख सकते हो तीन हज़ार आठ सौ चौबीस रुपये का ई एम आई ओवर ड्यू है। और यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, अभी आपको पता है पाँचवा या छठा महीना चल रहा है और यहाँ पर आप देख सकते हो तीन दिसंबर का है, तो पाँच से छः महीने हो चुके हैं और मैं आपको अभी बता रहा हूँ। तो ऑलरेडी आपको पाँच से छः महीने के एक्सपीरियंस के बेसिस पर ही मैं आपको बता रहा हूँ। तो इसलिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और काफ़ी सारी वीडियो मेरे चैनल पर है। आपको अगर लोन लेना है या सिविल स्कोर कैसे इंक्रीज़ करना है, सारी चीज़ें मैंने आप अपने चैनल पर काफ़ी सारी वीडियोस में बता रखा है, तो आप वो सारी वीडियोस जाकर देख सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।